गुड मार्निंग दोस्तों अभी हम धनॉल्टी जा रहे हैं और आप मेरे वीडियो में बनी रहेगा मेरे वीडियो को लाइक किजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा धनॉल्टी मसूरी के बहुती नजदीग पड़ता है और धनॉल्टी देहरादून के भी आपको यहाँ पर इसनों दिख रही है तो यह धनॉल्टी वैली है तो मेरे पास कुछ पुराने वीडियो क्लिप से उसको जोड़कर मैंने अपना एक वीलोग बनाया है तो धनॉल्टी भी बहुत अच्छी जगह है जो आप फैमली के साथ एंजॉय कर सकते हैं जो लोग NCR में रहते हैं उनके लिए दनॉल्टी एक perfect weekend gateway है क्योंकि NCR से आप hardly five to six hours में पहुंच जाएंगे और जिनको ज़्यादा बीडबार पसंद नहीं है उनके लिए भी दनॉल्टी बहुत ही अच्छी जगह है इसके आसपास मसूरी चंबा टेरी और कनातल यह स्टेशन भी अच्छे हैं उनको भी बहुत आनंद आया था बीच में कहीं कहीं काम भी चला था कुछ यहों पर और आपको रास्ते इस तरह के मिलेंगे रोड काफी अच्छी है तो जब हम फरवरी में कहते हैं इसलिए मैं काफी इसनो मिली थे आप देख सकते हैं सबी लोग दोनल्टी सब्सक्राइब बनाते रहता हूं जिससे की बाकी लोगों को भी मालम चले और वो अपनी ट्रिप को अच्छे से प्लान कर सके हैं दोस्तों दनल्टी देवदार और ओके जंगलों से घिरा हुआ है यहां की वैली बहुत सुन्दर है और यहां के रास्ते भी बहुत अच्छे हैं जो आप देख सकते हैं इस वीडियो में किसी के पास ज्यादा बजट नहीं है तो वह अपना हनीमून भी यहां प्लान कर सकत हैं जैसे साइक्लिंग रैपलिंग जिप लाइन केंपिंग बर्ड वाचिंग तो दोस्तों अगर आप एक बीड भाल वाली जगह से दूर जाना चाते हैं जैसे कि अगर आप एंसेयर में जाते हैं और आप बहुत परिशान हो चुके हैं यहां के क्राउट से तो आप